नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और ये LIVE CLINIC है। तो चलिए LIVE CLINIC चालू करते हैं। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो क्वालिटी अच्छी आ रही हो और ऑडियो क्वालिटी अच्छी आ रही हो। जो आप देख पा रहे हो वो अच्छे से देख पा रहे हो, जो सुन पा रहे हो वो अच्छे से सुन पा रहे हो। नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया, तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और नीचे लाइव चैट का ऑप्शन है तो वहाँ पर जाके आप क्वेश्चन कर सकते हैं और क्वेश्चन आप दो तरह से कर सकते हैं, एक तो नॉर्मल चैट और दूसरा सुपर चैट। लेकिन हर दिन क्वेश्चंस के आंसर देने से पहले मैं हर दिन एक होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी देता हूँ और आज की मेडिसिन भी बहुत ही इम्पोर्टेंट मेडिसिन है। वो इसलिए कि ठंडियों का समय चल रहा है और ठंडियों में मांसपेशियों में जकड़न और अकड़न बहुत ज़्यादा होती है और इसके लिए कौन सी मेडिसिन सबसे इफ़ेक्टिव है? आप बोलेंगे आर्निका। हाँ, आर्निका तो है, लेकिन बेलिस्पर सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। ठंडियों में अगर अकड़न जकड़न मांसपेशियों में हो और एकदम से ठंडी हवा सर्द हवा लगने के कारण शरीर में एकदम से जकड़न अकड़न होने लगे, मतलब ठंड सर्द गर्म के कारण मांसपेशियों में एकदम से जकड़न अकड़न हो, तो बेलिस्पर ज़रूर यूज़ करें। बेलिस्पर आप थर्टी सी एच पोटेंसी में यूज़ करें और दो बूंद सुबह पिएँ, दो बूंद दोपहर में पिएँ, दो बूंद रात में पिएँ। मुझे तो लगता है कि आप एक दो बार ही पिएंगे और ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, तो ज़्यादा नहीं लेना पड़ेगा। बेलिस्पर थर्टी ठंडियों में ठंड या <clears throat> सॉरी सर्दी के कारण <clears throat> और ठंडी के कारण अगर सर्दी हवा सर्द हवा के कारण मांसपेशियों में जकड़न हो तो बेलिस्पर ज़रूर याद रखें। दो बूंद पियेंगे आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। बेलिस्पर थर्टी दो बूंद डायरेक्टली टंग में पीजिएगा। Thank you so much. और चलिए अब क्वेश्चंस लेते हैं आपके। और hello sir, hi sir, good afternoon sir, क्या होम्योपैथिक मेडिसिन पहले ए, पहले का सवाल पहले बीमारी को बढ़ाती है? देखिए ये एक बहुत बड़ा भ्रम है और इस पे मैंने बहुत सारी एक दो वीडियोस भी बनाए हैं। तो ये भ्रम है, एग्रावेशन जो है जिसकी बात कर रहे हैं उसको टर्म है एग्रावेशन, और एग्रावेशन सिर्फ स्किन डिसीज़ में होता है और सो कॉल्ड दो तीन जो मेडिसिन है होम्योपैथी की उसी में ज़्यादातर एग्रावेशन होता है। और बस जैसे कि सल्फ़र या ग्रेफाइटिस, ये दो तीन मेडिसिन है जो स्किन डिसीज़ में अगर आप लेंगे तो एग्रावेशन होगा, अन्यथा अगर आप और किसी प्रॉब्लम में अगर आप मेडिसिन लेते हैं तो एग्रावेशन नहीं होता है। तो ये जो है वो काफ़ी बड़ा भ्रम है। एक्चुअली में क्या होता है कि जैसे आप सुनते हैं ना कि बगल वाला अगर बगल वाले के घर के सामने पुलिस वाला खड़ा हो जाता है <laughs> तो लोग बोलते हैं कि बगल वाले ने चोरी की, हो सकता है कि पुलिस वाला उसका दोस्त ही हो। ऐसा ही होम्योपैथिक एग्रावेशन के कारण <laughs> एग्रावेशन भी ऐसे ही है। होम्योपैथिक एग्रावेशन इज़ गुड, और होम्योपैथिक एग्रावेशन जो है वो अगर होता है और थोड़ा सा होता है स्किन डिसीज़ में तो स्किन डिसीज़ बहुत जल्दी ठीक होती है, जैसे कि एक्जिमा एक्जिमा की प्रॉब्लम है आपको सालों से है, आपने सल्फ़र ली, सल्फ़र फ़ायदेमंद है, लेकिन शुरुआत में आपको थोड़ी खुजली बढ़ जाएगी। तो अगर खुजली बढ़ती है तो वो होम्योपैथिक एग्रावेशन है और ऐसे में वो फ़ायदेमंद ही है, आगे चल के आपका एक्जिमा ठीक हो जाएगा। तो जो स्किन डिसीज़ है उसके लिए वो फ़ायदेमंद है और मैं एग्जाम्पल दिया हूँ तो आपको अच्छे समझ में आ गया होगा कि जो भ्रांतियाँ हैं वो कितनी जल्दी फैल जाती है। तो एक सवाल है और ये सवाल है लेग नर्व में पेन होता है और बर्निंग फीलिंग एंड नमनेस। देखिए इसके लिए जेल्सीमियम बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। श्रीन एस जी और thank you so much for super chat. Gelsemium आप 200 पोटेंसी में, 200 पोटेंसी में दो बूंद सुबह शाम यूज़ करें, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। आर्निका 200 दो बूंद सुबह शाम यूज़ करें, ये मेडिसिन एक महीने तक लें और मेडिसिन हालांकि पंद्रह दिन लेंगे आपको ठीक लगने लगेगा, लेकिन मेडिसिन को एक महीने कंटिन्यू करिएगा। Thank you so much question करने के लिए। अक्षय जी का सवाल है, सर मेरा दाढ़ी ग्रोथ की प्रॉब्लम है और कौन सी मेडिसिन लो, सेलेनियम थर्टी या सेलेनियम थ्री एक्स? देखिए डाइल्यूशन ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए और सेलेनियम थर्टी आप दो बूंद रात में पीजिए, ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। Thank you so much question करने के लिए। और एक सवाल है सर, सिस्ट है शायद, वेरिकोसील की प्रॉब्लम है और देखिए अगर सिस्ट होता है और साथ में स्क्रोटम में अगर सिस्ट हो तो यूज़ करना चाहिए थूजा और थूजा वन एम पोटेंसी में दो बूंद सुबह सुबह यूज़ करना चाहिए और साथ में आपको दो मेडिसिन और लेना चाहिए और दोनों मेडिसिन है, एक तो रोडोडेंड्रॉन थर्टी एक बूंद सुबह शाम लीजिए, कैलकेरिया फ्लोर सिक्स एक्स छः गोली सुबह दोपहर शाम लीजिए, एक और मेडिसिन है एपिस मेल थर्टी एक बूंद शाम को लीजिए। ये मेडिसिन एक महीने तक लीजिए, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। Thank you so much question करने के लिए। टेक ग्रुप जी का सवाल है सर, फाइमोसिस की मेडिसिन, फाइमोसिस सर्जिकल कंडीशन है, तो आपने वीडियोस कहीं इधर उधर देखे होंगे, मेरा इस पर वीडियो नहीं है और अभी तक मैं <laughs> यानी फाइमोसिस सर्जिकल कंडीशन है, मैंने बहुत सारी मेडिसिन दे के देखी अपने क्लिनिक में, दो तीन पेशेंट्स को रिजल्ट नहीं मिलते, तो मुझे लगता है कि बहुत ही छोटा सर्जरी होता है इसके लिए, तो सर्जिकल ही कंडीशन इसको मान के चलते हैं। एक सवाल है गौरव जी का, सर वेरिकोसील से लेफ़्ट कब कब थोड़ा पेन होता है और ज़्यादा सेटिंग से कोई सोल्यूशन है, प्लीज़ बताएं। देखिए वेरिकोसील जो है सबसे इफेक्टिव मेडिसिन रोडोडेंड्रॉन और बेलाडोना है। अगर दर्द हो तो रोडोडेंड्रॉन थर्टी एक बूंद सुबह दोपहर शाम, बेलाडोना थर्टी एक बूंद सुबह शाम यूज़ करें, एपिस मेल टू हंड्रेड दो बूंद शाम को यूज़ करें, कैलकेरिया फ्लोर सिक्स एक्स पोटेंसी में छः गोली सुबह दोपहर शाम यूज़ करें। ये मेडिसिन एक महीने तक लें, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और थूजा वन एम दो बूंद शाम को। देखिए फाइमोसिस पे आप लोग काफ़ी सारे क्वेश्चन करते रहते हैं, तो मैं ये बता दूं कि लगभग 80 परसेंट केसेस में वो फाइमोसिस होता भी नहीं है। तो जब भी कभी अगर कोई बोले, आप नेट पे देख के आपको लगे कि ये फाइमोसिस के लक्षण है, हो सकता है मुझे फाइमोसिस हो, तो ज़रूर एक सर्जन को दिखा लें। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि तुरंत सर्जरी करा लें, सर्जन को दिखाएं और देखें कि क्या वो फाइमोसिस है कि बस ऐसे ही है। तो ज़रूर एक बार टेस्ट दिखाना ज़रूरी रहता है फाइमोसिस में। और काफ़ी बार ऐसा होता है कि आप लोग नेट पे देख के और इधर उधर देख के अपने से ही मान लेते हैं कि फाइमोसिस है, और जब मैंने एक दो बार पेशेंट्स को देखा है तो उनको कोई फाइमोसिस नहीं रहा है। तो ऐसे में क्या होता है कि वो फालतू का जो है फाइमोसिस लेके वो सालों परेशान रहते हैं कि मुझे फाइमोसिस है। तो ज़रूर एक बार सर्जन को दिखाएं। अगर आपको फाइमोसिस सर्जन बोल देते हैं तो वो फिर आपके ऊपर कॉल है कि आप मेडिसिन लें या सर्जरी कराएं। मोस्टली मेडिसिन से रिजल्ट्स इसमें नहीं मिलते हैं, तो कोशिश करके आप देख सकते हैं। Calcarea fluor <coughs> sorry calcarea fluor, thiocyanum जैसी मेडिसिन इफ़ेक्टिव हैं इसमें, लेकिन मुझे अभी तक बहुत बहुत ज़्यादा रिजल्ट्स नहीं मिले, इस पर मैं वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि बिना रिजल्ट के मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ। एक सवाल है डांसिंग एंजल जी का, सर पापा के <clears throat> डायलिसिस शुरू हुई है और एक वीक पहले, क्या अभी भी होम्योपैथिक यूज़ से किडनी रिवर्स हो जा सकती है और डायलिसिस रोके जा सकते हैं? देखिए बिल्कुल मेडिसिन तो देना ही चाहिए। <clears throat> मेडिसिन एल सीरम ज़रूर कंटिन्यू रखना चाहिए। एल सीरम आप सेवन एक्स पोटेंसी में दस बूंद सुबह दोपहर शाम यूज़ करें। एन एल टू ड्रॉप बीस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार यूज़ करें। एल सीरम भी पानी के साथ ही लेना है और साथ में आप kali nitricum thirty C H potency में दो बूंद सुबह शाम ले सकते हैं। क्यूप्रम आर्सेनिकम भी बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, तो उसे भी पढ़ सकते हैं अगर लक्षण मिले तो उसे भी ऐड कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो इसके लिए mostly kali nitricum, cuprum arsenicum, opium, ammonium carb, L serum, N L two drop ऐसी मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। और मेडिसिन ज़रूर यूज़ करना चाहिए क्योंकि डायलिसिस जो है <clears throat> वो या तो फिर उसमें ट्रांसप्लांट ही एक चारा है। डायलिसिस तो क्या है कि पेशेंट को यूरिया क्रिएटिनिन कंट्रोल करने के लिए डायलिसिस करा जाता है, तो डायलिसिस के साथ साथ मेडिसिन ज़रूर देना चाहिए सबके साथ में, सबको ये बोल रहा हूँ, आपके लिए बस नहीं, तो ज़रूर मेडिसिन देना चाहिए। एक सवाल है अभि कुमार जी का, सर कल कृपया एल्बुमिनूरिया की दवा बताएं। देखिए इस पर मेरा वीडियो भी है और आर सिक्सटी फोर बहुत ही अच्छी मेडिसिन है इसके लिए। तो आर सिक्सटी फोर दस बूंद आधे कप पानी में दिन में दो बार दीजिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और एन एल टू ड्रॉप भी दीजिए, बीस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार। ये मेडिसिन एक महीने तक दें, अगर आराम लगे तो इसे तीन से चार महीने कंटिन्यू करें। Thank you so much question करने के लिए। एक सवाल है रोहित सिंह जी का, सर पेट के निचले हिस्से में दर्द और मरोड़ होता है और खूब गैस बनती है, सुबह के समय दो दिन बाद लेटरिन जाने पर पेट साफ होता है और चिपचिपापन बहुत ज़्यादा रहता है और खूब पानी जो है ऊपर चला गया। बाकी लगभग ये समझ में आ गया। तो मर्कसॉल टू हंड्रेड दो बूंद सुबह सुबह यूज़ करें, नक्सवोमिका टू हंड्रेड दो बूंद शाम को यूज़ करें, हाइड्रोस्टिस मदर टिंचर, कुर्ची मदर टिंचर।
ये दोनों को मिलाएं बराबर मात्रा में और मिलाने के बाद 20 बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार लें। ये मेडिसिन एक महीने तक लें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। Thank you so much question करने के लिए। एक सवाल है I am Malik जी का और सवाल है फीमेल ट्वेंटी फाइव है, मुझे फिस्टुला और पाइल्स का इशू है, लगभग तेरह मंथ से आपकी बताई हुई वीडियो वाली मेडिसिन हमें अठा अस्सी परसेंट आराम है, बट स्टूल जो है स्टूल के बाद थोड़ी देर तक अजीब होता है और अब अ, मुझे ये बात अ, अ, बतानी कि कब तक मेडिसिन लेनी है। देखिए एट्टी परसेंट आराम है तो मेडिसिन चेंज मत करिए, ना ऐड करिए ना चेंज करिए, वही मेडिसिन कंटिन्यू रखिए। मुझे लगता है तीन चार महीने और मेडिसिन लेने के बाद ये हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा। तो क्या होता है कि फर्स्ट फिफ्टी परसेंट तो बहुत जल्दी आराम लगता है, उसके बाद जो तीस परसेंट है वो थोड़ा धीमा आराम लगता है, फिर लास्ट के बीस परसेंट वो बहुत ही धीमा आराम लगता है। ऐसा समझिए जैसे मोबाइल चार्ज करते हैं तो पहले पचास परसेंट जो है वो मोबाइल जो है वो बहुत जल्दी चार्ज हो जाता है, उसके बाद धीमे धीमे चार्ज होने लगता है और लास्ट के दस परसेंट बहुत धीमे चार्ज होता है। तो ऐसा ही समझ के चलिए, मेडिसिन भी, हर मेडिसिन, चाहे आप एलोपैथिक मेडिसिन खाएँ, चाहे आप होम्योपैथिक मेडिसिन खाएँ या आयुर्वेद खाएँ, शुरुआत में मेडिसिन बहुत अच्छा असर करती हैं और बाद में थोड़ा धीमा असर करती हैं, क्योंकि जो डिसीज़ है वो कम बची रहती है, इसलिए आपको असर भी उसका धीमा महसूस भी होता है। तो मेडिसिन अगर आपको कोई भी मेडिसिन अगर आपकी मेडिसिन ने फ़ायदा किया है तो उसी मेडिसिन को कंटिन्यू करना सबसे बेटर ऑप्शन मुझे लगता है और उसी को कंटिन्यू रखना चाहिए। एक सवाल है <clears throat> अजय जी का, डियर सर एज सिक्सटी फाइव है and kindly advise whether the Bhargava Anna Berberis be taken care for this virus prevention. देखिए एना बर्बेरिस जो है वायरस प्रिवेंशन के लिए आप ले सकते हैं, लेकिन मुझे ज़्यादातर मैंने दिया नहीं है तो इस पर मैं कुछ बोलूँगा नहीं। जो मेडिसिन मैंने दी है वो मैं बता देता हूँ और प्रिवेंट भी हुआ है काफ़ी ज़्यादा। तो आर्सेनिक एल्बम और aconite is best medicine and influenzinum बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। तो आर्सेनिक एल्बम थर्टी एक बूंद सुबह सुबह आप संडे वेनेसडे यूज़ करें और एकोनाइट थर्टी आप हर दिन लें और इन्फ्लुएंजिनम थर्टी हर दिन लें। तो दो बूंद सुबह सुबह एकोनाइट थर्टी, इन्फ्लुएंजिनम थर्टी दो बूंद रात में और आर्सेनिक एल्बम थर्टी दो बूंद सुबह सुबह हर संडे वेनेसडे यूज़ करें, ये आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। एना बर्बेरिस जो है वो मोस्टली अलग तरह के वायरल इन्फेक्शन को प्रिवेंट करती है, जैसे कि हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस सी, इसको तो बहुत ही बढ़िया तरीके से प्रिवेंट करती है और हेपेटाइटिस बी में तो बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है। तो वो अलग चीज़ है, आप उसमें उसको मत वो करिए। एकोनाइट और आर्सेनिक और इन्फ्लुएंजिनम यूज़ करके देखिए, ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। एक सवाल है हाइपर हाइड्रोसिस ट्रीटमेंट बताएं सर, इंडियन नेवी का मेडिकल है। देखिए मेडिकल है बड़ा मुश्किल है, लेकिन अभी तुरंत तो ठीक होना बड़ा मुश्किल है, लेकिन मैं मेडिसिन ज़रूर बताऊंगा। और साइलिशिया टू हंड्रेड दो बूंद शाम को यूज़ करें हर संडे और वेनेसडे, और साथ में आप आर थर्टी टू दस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार लें। ये मेडिसिन आप पंद्रह दिन तक लें, आराम लगे तो इसे कंटिन्यू करें। Thank you so much question करने के लिए। एक सवाल है, ए बी डी लाइपोमा जलन के लिए बेस्ट मेडिसिन बताएं। देखिए लाइपोमा जा, जलन या जाने के लिए आपने क्वेश्चन पूरा नहीं लिखा है, तो लाइपोमा अगर है तो थूजा टू हंड्रेड दो बूंद सुबह सुबह यूज़ करें और साथ में कैलकेरिया फ्लोर सिक्स एक्स पोटेंसी में छः गोली सुबह दोपहर शाम यूज़ करें। लैपिस एल्बा थर्टी दो बूंद सुबह शाम, ये मेडिसिन एक महीने तक लें। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। रिजवान जी का एक सुपर चैट है, thank you so much for super chat without question. एक सवाल है राजीव कुमार जी का, सर हाइपर हाइड्रोसिस, इसका मैं आपको आंसर दे चुका हूँ। सुश्री पटेल जी का सवाल है, सर ओसीडी कब तक ठीक होता है और हम आपकी मेडिसिन लेते हैं? देखिए ओसीडी बिल्कुल ठीक होगा, बस आपको ये मेडिसिन कंटिन्यू करनी है। मुझे लगता है कि आपको लगभग डेढ़ से दो साल ये मेडिसिन लेनी पड़ेगी। अगर आपको लगभग तीस परसेंट आराम हो तो मेडिसिन फिर कंटिन्यू करिएगा, आँख मूंद के कंटिन्यू करिए। हो सकता है बीच में कभी थोड़ा बढ़ जाए, जैसे घर में कुछ हो जाए या आसपास कुछ ऐसा हो जाए जिससे आपकी जो सिम्टम्स हैं वो थोड़े से बढ़ जाएं, तो ऐसे में मेडिसिन बंद मत करिएगा और मेडिसिन कंटिन्यू रखे रहिएगा। धीरे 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 छः सात महीने, एक साल, डेढ़ साल में ही आपकी प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। अगर मेडिसिन से आराम है तो मेडिसिन कंटिन्यू रखिए। Thank you so much question करने के लिए। और एक सवाल है, सर फेस आपकी तरह ग्लो करने का क्या आ, करना चाहिए? <laughs> देखिए इतना ज़्यादा ग्लो नहीं करता, लाइट लगी हुई है इसलिए थोड़ा ज़्यादा ही ग्लो कर रहा है, लेकिन इतना भी ग्लो नहीं है। तो लाइट अगर मैं बंद कर दूं तो देखते हैं कितना ग्लो बच जाता है, और इतना ग्लो बच जाता है, हालांकि काफ़ी है फिर भी <laughs> तो ठीक है, लेकिन इतना भी ग्लो नहीं है। हाँ, तो एक्यू प्लस क्रीम ज़रूर लगाएं और एक्यू प्लस क्रीम दिन में दो बार सुबह शाम लगाएं। Thank you so much question करने के लिए। एक सवाल है सर, मेरा फिंगर चाकू सा थोड़ा थोड़ा कट गया है और आर जो फिफ्टी फाइव ले रहा हूँ दिन में लगभग चार बार। देखिए चाकू से कटा हुआ है तो आर फिफ्टी फाइव तो आप लीजिए, ठीक मेडिसिन ले रहे हैं, लेकिन साथ में आप लीडम पाल भी अलग से ले लीजिए। लीडम पाल थर्टी एक बूंद सुबह दोपहर शाम ले लीजिए और कैलेंडुला मदर टिंचर इससे इसको साफ़ कर दीजिए और थोड़ा सा साफ़ करने के बाद रुई से, और कैलेंडुला ऑइंटमेंट भी आता है तो उसे आप लगा के और रुई से थोड़ा सा लगे रहने दीजिए तो जल्दी सूख जाएगा और हीलिंग जल्दी हो जाएगी। Thank you so much question करने के लिए। एक सवाल है सर, जी आर डी की मेडिसिन बताएं। देखिए जी आर डी में नक्स वोमिका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, तो नक्स वोमिका टू हंड्रेड दो बूंद शाम को यूज़ करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। और साथ में आप केंट गैस कॉम्बिनेशन ज़रूर यूज़ करें। केंट गैस कॉम्बिनेशन दो बूंद सुबह दोपहर शाम यूज़ करें और बायो कॉम्बिनेशन पच्चीस नंबर छः गोली सुबह दोपहर शाम, ये मेडिसिन एक महीने तक लें। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे।
और एक सवाल है, कमज़ोरी के लिए कोई सिरप बताएं। सबसे बढ़िया सिरप अल्फ़ा टॉनिक, और अगर आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोरी लगती है तो आप डॉक्टर रेकवेक सॉरी डॉक्टर रेकवेक की अल्फ़ा टॉनिक यूज़ करें और इसे आप एक ढक्कन सुबह दोपहर शाम यूज़ करें। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। Mohit Kumar please sir my help me, बिल्कुल आपकी मैं हेल्प करूंगा, लेकिन आप क्वेश्चन करेंगे तब मैं कुछ हेल्प कर पाऊँगा। एक सवाल है, हेलो सर, अ, मेरी स्किन सेंसिटिव है और गर्मी लगती है और धूप में जलन जाने से स्किन जो है वो रेड हो जाती है, प्लीज़ सर कोई मेडिसिन बताएं। देखिए आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, गर्मी सी लग रही है, धूप में जाने से रेडनेस बहुत आती है, तो आप एपिस्मेल ज़रूर लें। एपिस्मेल थर्टी दो बूंद शाम को यूज़ करें। संडे और वेनेसडे ये मेडिसिन आप तीन महीने तक लें, आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। Thank you so much question करने के लिए। एस के जी का सुपर चैट, हाँ आंसर दे चुका हूँ। तो एक सवाल है जानवी शर्मा जी का, सर प्लीज़ डिप्रेशन के लिए मेडिसिन बताएं। डिप्रेशन के लिए आप रेस्क्यू रेमेडी थर्टी और एकोनाइट थर्टी ये दोनों को मिलाएं और मिलाने के बाद दो बूंद सुबह दोपहर शाम यूज़ करें। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। और साथ में आप एक मेडिसिन और लीजिए और वो मेडिसिन है ट्रैंक्यूल टैबलेट, तो उसे आप दो गोली सुबह दोपहर शाम यूज़ करिए। ये मेडिसिन एक महीने तक लीजिए, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। तो आज मैं थोड़ा सा आप लोगों को शिक्षा दे देता हूँ, बहुत क्वेश्चंस आप लोगों के ले लिया। तो आज मैं रिपर्टरी के बारे में आप लोगों को बताऊंगा और रिपर्टरी क्या होती है वो तो मैं बता चुका हूँ, अगर नहीं जानते तो ज़रूर उस पर रिलेटेड वीडियोस देखिए। और मेरे पास विलियम बोरिक की materia medica as usual with repertory रखी हुई है और इसमें एक चैप्टर है स्किन, स्किन मतलब चर्म और चमड़ी। तो उसका जो सबसे पहला आपका, हालांकि आपको यहाँ पर दिखेगा कि नहीं दिखेगा, शायद मिरर इमेज है, तो acne rosacea. तो अगर आपको acne rosacea या एक्ने की प्रॉब्लम है तो वीडियो ज़रूर कंटिन्यू देखिएगा। देखिए acne rosacea और एक्ने सिम्प्लेक्स ये दो सबसे पहले रुब्रिक हैं, या मान लीजिए कि सिम्टम है, या मान लीजिए इस आ, में एक पैथोलॉजिकल कंडीशन है। तो इसकी सबसे बेस्ट मेडिसिन कौन-कौन सी है वो मैं बता देता हूँ और उसके बाद फिर आपके क्वेश्चंस लेता हूँ। तो acne rosacea की जो बेस्ट मेडिसिन है वो पहली ए से अल्फ़ाबेटिकल होगी, ए से जेड पे बताऊंगा। बीच की जो मेडिसिन है जो थोड़ी सी कम बेस्ट है वो नहीं बताऊंगा। सबसे पहली मेडिसिन है आर्सेनिक। आर्सेनिक दोस्तों अगर acne rosacea है और हल्का सा ब्लैकनेस है और खुजली होती है तो आर्सेनिक ज़रूर यूज़ करें। आर्स ब्रोम, आर्स ब्रोम पे मेरा वीडियो है, ज़रूर देखिएगा। बहुत सालों से आपको acne rosacea हो और एक एक करके जो है वो एक्ने निकलते हैं, फिर सूख जाता है, फिर उसके बाद निकलते हैं, फिर सूख जाता है। तो बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है आर्स ब्रोम। तीसरी मेडिसिन है आर्स आयोड। तो अगर आपका वज़न काफ़ी बढ़ा हुआ है और आपको हार्मोनल चेंजेस हैं और जैसे कि पीसीओडी की प्रॉब्लम है और आपको एक्ने रेज रोजिया की प्रॉब्लम है तो आर्स ब्रोम बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। एक मेडिसिन है कार्बो एनामिलिस। दोस्तों अगर शरीर में ऑक्सीजन की कमी काफ़ी रहती है और डलनेस बना रहता है, डलनेस के साथ आपके शरीर में बिल्कुल जान सी नहीं है और साथ में एक्ने रोजिया है तो कार्बोवेज कार्बो एनामिलिस बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन है हाइड्रोकोटाइल। दोस्तों हाइड्रोकोटाइल में क्या है कि स्किन जो है वो काफ़ी भद्दी सी दिखती है, ख़राब सी दिखती है और एक्ने रोजिया जो आपको है वहाँ का आसपास का जो स्किन है काफ़ी मोटा हो जाता है और ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बनी रहती है एक्ने रोजिया के कारण। एक्ने रोजिया के साथ साथ अगर आपको सोराइसिस है तब हाइड्रोकोटाइल बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन है ओफोरिनम और oophorinum is best medicine for acne rosacea. तो मेरा एक्ने रोजिया पे वीडियो है और उसमें मैंने ओफोरिनम बताई है। मोस्टली फीमेल्स को ये ज़्यादातर प्रॉब्लम होती है, हालांकि मेल्स में भी होती है लेकिन फीमेल्स में ज़्यादातर होती है। और एक्ने रोजिया की प्रॉब्लम है तो हार्मोनल चेंजेस ज़रूर होंगे, जैसे कि पीसीओडी की प्रॉब्लम के साथ एक्ने रोजिया की प्रॉब्लम होती है या हो सकता है कि एक्ने रोजिया अलग से हो। तो इसका मतलब ये है कि हार्मोनल पिंपल्स और हार्मोनल एक्ने ऐसा बोल सकते हैं। तो ओफोरिनम यूज़ करें थ्री एक्स ट्राइचुरेशन टैबलेट में दो गोली सुबह दोपहर शाम, या ओफोरिनम आपके पास थर्टी पोटेंसी में हो तो उसे आप दो बूंद सुबह दोपहर शाम यूज़ करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। एक मेडिसिन है रक्सटॉक्स, इसके काफ़ी सारे सिम्टम्स एक्ने रोजिया से मिलते हैं, जैसे रेडनेस बहुत ज़्यादा होती है, हालांकि स्किन टेक्सचर पे डिपेंड करता है रेडनेस, और जैसे अगर कोई सांवला व्यक्ति है तो उसकी एक्ने रोजिया रेड नहीं होगी, उसकी एक्ने रोजिया जो है वो हल्की सी ब्लैकिश होगी। और जैसे अगर आपका स्किन टेक्सचर मेरे जैसा है, आप काफ़ी गोरे हैं, तो आपके एक्ने रोजिया जो हैं वो काफ़ी रेड होंगे। तो रेडनेस अगर ज़्यादा हो या हल्का ब्लैकनेस भी ज़्यादा हो तो रक्सटॉक्स यूज़ करें और रक्सटॉक्स थर्टी एक बूंद सुबह दोपहर शाम यूज़ करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और एक्ने रोजिया के लिए next medicine sulphur iode. Sulphur iode दोस्तों, अगर बचपन से आपको टॉन्सिलाइटिस की प्रॉब्लम रही हो और बचपन से आपको लिम्फ नोड एनलार्जमेंट की प्रॉब्लम रही हो और आगे चल के आपको हार्मोनल चेंजेस की प्रॉब्लम आ गई हो, ये देखिएगा हिस्ट्री, अगर हिस्ट्री मिलती है तो सल्फर आयोड बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। तो एक्ने रोजिया की ये कुछ मेडिसिन थी, मैंने रैंडमली ही, मतलब कुछ ऐसा मैंने चूज़ नहीं किया था, मैं सोचा कि आप लोगों को कुछ और नॉलेज दूं। अब चलिए क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं और <clears throat> क्वेश्चन acne rosacea पे तो मैंने काफ़ी आपको नॉलेज दे दी। <coughs> और ओसीडी क्वेश्चन, हाँ क्वेश्चन, हाँ क्वेश्चन है सर मुझे नींद की प्रॉब्लम है और पाँच साल से। देखिए नींद अगर नहीं आती है तो पैसिफ्लोरा ज़रूर यूज़ करें और पैसिफ्लोरा मदर टिंचर बीस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार यूज़ करें। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। Thank you so much question करने के लिए। और साथ में पैसिफ्लोरा के साथ आप काली फॉस सिक्स एक्स छः गोली सुबह दोपहर शाम और रेस्क्यू रेमडी थर्टी एक बूंद सुबह शाम यूज़ करें। ये मेडिसिन एक महीने तक लें। पू भाटिया जी का सवाल है और मेल एट्टी फोर हैं और hip replacement doctor said muscle weakness is there and hip dislocation changes are there and please tell me the medicine and muscle and prevention of dislocation. Balispur जो कि मैंने पहले वीडियो में बताया है, अ, लेकिन वो ठंडियों के लिए बताया, लेकिन बैलिस पर मसल डिस्लोकेशन और मसल डिजनरेशन के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, तो ज़रूर यूज़ करें। बैलिस पर 200 पोटेंसी में दो बूंद सुबह शाम, आर्निका 200 दो बूंद सुबह शाम, arnica mother tincture, belladonna mother tincture, ruta mother tincture, colocynth mother tincture और बैलिस पर मदर टिंचर, इन सबको मिलाएं और मिलाने के बाद 20 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में दिन में तीन बार लें। और बायो कॉम्बिनेशन नहीं, बायो कॉम्बिनेशन नहीं, आप होम्योकैल लीजिएगा, दो गोली सुबह दोपहर शाम, होम्योकैल एस बी एल की आती है। Thank you so much question करने के लिए। एक सवाल है, बेको ब्लीडिंग प्रॉब्लम है। देखिए ब्लीडिंग आपका क्वेश्चन पूरा नहीं है। एक सवाल है मल्टीपल सिस्ट हो गए हैं, what to do. देखिए सिस्ट पे मेरा वीडियो है, ज़रूर आप देखिएगा। मल्टीपल सिस्ट के लिए थूजा वन एम दो बूंद सुबह सुबह यूज़ करें, कैलकेरिया फ्लोर सिक्स एक्स छः गोली सुबह दोपहर शाम यूज़ करें और साथ में आप एक मेडिसिन और लें और एपिस्मेल थर्टी एक बूंद शाम को लें। तो आज आपके लाइक भी कम है, जबकि मैंने आज आपको इतना सारा इंपॉर्टेंट नॉलेज दिया है लाइफ में, तो बहुत कम ही होता है जब हमेशा क्वेश्चन लेता हूँ, नॉलेज कम देता हूँ, क्वेश्चंस के आंसर ही देता रहता हूँ। लेकिन आज मैंने नॉलेज आपको दिया और मैं सोच रहा हूँ कि लाइफ में भी अब थोड़ा थोड़ा नॉलेज आप लोगों को देता रहूँ, क्योंकि आपको नॉलेज बढ़ना चाहिए, मेन पर्पज़ मेरा यही है। तो एक सवाल है और सवाल है सर मुझे हमेशा नज़ला, हेडेक, नोज़ के आसपास भारी सा रहता है और रात में सोया भी नहीं जाता है, ब्लॉक बहुत ज़्यादा बना रहता है, क्या ये साइनस या एलर्जी है? देखिए दोनों ही है। एलर्जी के कारण आपको साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम है और एलर्जिक साइनोसाइटिस इसको बोलते हैं। तो इसमें आप एक नासा कॉम्बिनेशन लें, दो बूंद सुबह दोपहर शाम, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और साथ में आप काली मिर्च थर्टी दो बूंद सुबह दोपहर शाम लीजिएगा और आर फोर्टी नाइन दस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार यूज़ करिए। ये मेडिसिन एक महीने तक लीजिए, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है।
बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। Burning in sole and feet at night since three year, क्या आपको डायबिटीज़ है? संदीप जी पहले ये आंसर दीजिए। अगर डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है तो अलग मेडिसिन, अगर डायबिटीज़ नहीं है तो अलग मेडिसिन। हालांकि ज़्यादा अंतर नहीं है। डायबिटीज़ की प्रॉब्लम हो तो मेरा S C G C combination लीजिए, बीस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार। साथ में आप एवरनेस सटाइवा मदर टिंचर लीजिए, बीस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार। एसिड फॉस टू हंड्रेड दो बूंद शाम को यूज़ करिए। अगर डायबिटीज़ की प्रॉब्लम नहीं है तो सिर्फ आप एवरनेस सटाइवा एसिड फॉस ही यूज़ करिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और आर्निका ऐड कर लीजिए टू हंड्रेड पोटेंसी में दो बूंद शाम को, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। Thank you so much question करने के लिए। काफ़ी लोग बोलते हैं आप बहुत जल्दी बोल देते हैं, कैसे लिखें? लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये वीडियो हमेशा के लिए रहता है। मतलब ऐसा नहीं है जैसे टीवी में आप चैनल देखते हैं और उसके बाद वो चला जाता है, तो ये बना रहता है। आप जाएँ मेरे चैनल पे, एक घंटे बाद फिर से यही वीडियो देखें, डेट तो डली हुई है, और उसके बाद आप अपना नाम और आपकी प्रॉब्लम मैं बोलता ही हूँ और आपको पता ही होगा लगभग किस मिनट पे मैंने आपको आंसर दिया है, वहीं पर जाएं और आप अपना फिर से मेडिसिन मैं जो बोल रहा हूँ उसको पॉज कर करके आराम से लिख लीजिए। एक सवाल है नीतीश जी का, सर नाक में दूसरा नाम जो है नार्क क्वेश्चन, नर्क का दूसरा नाम है ओसीडी है sir, please help me sir. Nitish ji आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा गलत बोल रहे हैं। देखिए नर्क किसी ने देखा नहीं है और आप एज्यूम भी कर रहे हैं कि नर्क का दूसरा नाम ओसीडी है। देखिए ओसीडी बहुत सारे लोगों को होती है, आपको समझना है कि आपको ओसीडी हो गया है। और जब कभी ऐसा लगे कि आप कोई चीज़ बार-बार कर रहे हैं, उस समय आप अपने आप को कुछ कंट्रोल करने की कोशिश ज़रूर करिए। मेरा एक फ्रेंड है जिसको ओसीडी है और वो अच्छी जॉब में भी है, तो जब शुरुआत में हुआ तो उसकी जॉब भी छूट गई थी और उसको पता भी नहीं था। फिर उसके बाद धीरे-धीरे डॉक्टर्स ने बताया, मैंने उसको मेडिसिन भी दी और मेरी मेडिसिन भी खा रहा है अभी, एलोपैथिक मेडिसिन भी खा रहा है। और साथ में उसने समझ लिया है कि मुझे ओसीडी है और जब कभी वो ऐसी चीज़ें करता है तो सोच लेता है कि यार मैं खुद नहीं कर रहा हूँ, यानी मेरे ओसीडी करा रहा है, तो वहाँ से वो तुरंत हट जाता है या कुछ और काम करने लगता है। फॉर एग्जांपल कि अगर आप मान लीजिए कि नहा रहे हैं और नहा रहे हैं तो आपको लग रहा है कि मेरा मैल साफ़ नहीं हो रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है ओसीडी का, और आप उसको साफ़ करने में लगे हुए हैं, आधे एक घंटे तक आपने पूरा बाल्टी ख़त्म कर दिया, तो जब आप देखिए, या तो एक काम कर सकते हैं कि आप टाइमर लगा लें। <coughs> तो अगर आप टाइमर से ज़्यादा नहाएं, जैसे पाँच मिनट से ज़्यादा अगर आप नहाते हैं तो आपको टाइमर बज जाए, जिससे कारण आपको समझ में आए कि आप ज़्यादा नहा रहे हैं, तो वहाँ से आप हट जाएं, दूसरा काम करने लगें। तो ऐसा आप कुछ कर सकते हैं। तो ये आपको खुद को करना रहता है। जैसे मैंने ये जो एग्जांपल दिया वो दोस्त ने एग्जांपल बताया था कि मैं ऐसा करता हूँ और काफ़ी हद तक उसका ओसीडी अब ठीक भी हो गया है। लगभग उसको बहुत कम अटैक्स आते हैं ओसीडी के और बहुत कम ही सोचता है वो चीज़ के बारे में। लेकिन हाँ, कभी-कभी ऐसा होता है कि देखिए ओसीडी ज़िंदगी में ऐसा नहीं है कि आपके शरीर के अंदर से वो ख़त्म हो जाएगा।
कम ज़रूर हो जाएगा और हो सकता है कि निगलेक्ट हो जाए। लेकिन जब कभी आपको ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी या ऐसी जगह आप जाएंगे, जैसे कहीं पर आप मान लीजिए कि <coughs> कोई घटना हो गई, दुर्घटना हो गई, तो वहाँ पर आपके सिम्टम्स बढ़ सकते हैं कुछ महीनों के लिए, कुछ दिनों के लिए आपके लक्षण फिर से महसूस हो सकते हैं, बढ़ सकते हैं। तो ऐसे में आपको खुद को संभालना है, अपने आप को, और आगे बढ़ते जाना है और ओसीडी समझना है कि ये एक बीमारी है और इस बीमारी को ठीक करने के लिए आपको खुद ही थोड़ा सा प्रयास करना पड़ेगा। मेडिसिन तो थोड़ी प्रयास करेगी, लेकिन खुद से ही आगे बढ़ना पड़ता है ओसीडी में खासकर। तो एक सवाल है सीएजी का सवाल, <clears throat> sir O T P T sixty five और सिक्स नाइन्टी फाइव है और बढ़ा रहता है, और please suggest the medicine and I am not alcoholic. S G P T और एस जी ओ टी लिख रहा था और एक्सरसाइज भी करता हूँ, गैस भी बनती रहती है। देखिए अल्कोहलिक नहीं है, मतलब नॉन अल्कोहलिक फैटी लीवर की प्रॉब्लम है आपको। एक बार आप ज़रूर सोनोग्राफी कराइएगा, अगर लीवर थोड़ा सा फैटी है तो वही है, और नॉन अल्कोहलिक फैटी लीवर है तो फैट खाना आपको थोड़ा कम करना पड़ेगा, तेल मसाला कम कर दीजिए, एक्सरसाइज करते हैं बहुत ही बेटर चीज़ कर रहे हैं, उसे आप कंटिन्यू रखें। साथ में आप जॉन्डिला सिरप पीजिए, इसे आप पीते रहें। जॉन्डिला सिरप एक ढक्कन सुबह शाम इसे आप पीते रहें और इसको लगातार पीने से आपका जो S G P T S G O T है वो नॉर्मल आ जाएगा। Thank you so much question करने के लिए। एक सवाल है, सुपर चैट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और सवाल है सर मेरा ईमेल आईडी, बिल्कुल मैं आपका ईमेल आईडी देख लिया हूँ। Thank you so much question करने के लिए। एक सवाल है <clears throat> ओम शर्मा जी का, सर प्लांटर फैसिलिटीज की प्रॉब्लम है। देखिए प्लांटर में अगर इन्फ्लामेशंस होते हैं और इन्फ्लामेशन होते हैं तो जब सुबह आप उठते हैं तो बहुत तेज़ दर्द होता है। अगर ये लक्षण है तो आप रोडो रूटा यूज़ करें, रूटा 200 दो बूंद सुबह शाम, बेलाडोना 200 दो बूंद सुबह सुबह और आर्निका 200 दो बूंद सुबह शाम, और बायो कॉम्बिनेशन 19 नंबर छः गोली सुबह दोपहर शाम, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। देखिए आज मैंने इतना नॉलेज आप लोगों को दिया, लेकिन लाइक अभी भी कम है, तो मुझे लगता है कि आज का LIVE CLINIC जो है वो अलग ही है। और नॉलेज के बेस पे अगर आपने शुरुआत से आखिरी तक LIVE CLINIC देखा हो तो ज़रूर बताइएगा कि ऐसा LIVE CLINIC, ऐसा नॉलेजेबल LIVE CLINIC आपने देखा है। मुझे नहीं लगता कि मैंने भी ऐसा live, live knowledgeable LIVE CLINIC किया है। तो अगर आपको लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा, क्योंकि लाइक करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। <clears throat> और ये इसलिए हुआ क्योंकि आप लोग क्वेश्चन किया है, तो क्वेश्चन अगर अच्छे आते हैं तो नॉलेज बढ़ता है, तो क्वेश्चन करिए अच्छे अच्छे, जिससे मुझे सोचने को मजबूर हो जाऊँ, नहीं तो वही वही क्वेश्चन में वही वही आंसर आपकी पाएंगे। और एक सवाल है सर, फंगल के लिए मेडिसिन बताएं। देखिए फंगल के लिए सबसे अच्छी मेडिसिन है सल्फ़र, और सल्फ़र थर्टी एक बूंद सुबह सुबह यूज़ करें। आर्सेनिक एल्बम थर्टी एक बूंद सुबह दोपहर शाम यूज़ करें। बायो कॉम्बिनेशन बीस नंबर छः गोली सुबह दोपहर शाम यूज़ करें। Azadirachta indica sulphur mother tincture, ये दोनों मिला के आप दिन में दो बार सुबह शाम लगाएं और ये मेडिसिन एक महीने तक यूज़ करें। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। दोस्तों आज का लाइव सेशन हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये LIVE CLINIC अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन देगा तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन देगा तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos आता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर के बटन देखिए तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन है मैसेज ज़रूर करिएगा। Thank you so much. आज के लिए बस इतना ही। सब्सक्राइब ज़रूर करिए चैनल को अगर नहीं किया, और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं आएगा तो पता चल कैसे चलेगा कि इतना नॉलेजेबल LIVE CLINIC हाथ से निकल जाएगा आपके। तो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाइए। Thank you so much.